राइजिंग भारत में आप सभी का स्वागत है हमारे साथ खुद नेतिन कटकरी साहब मौझूद हैं बहुत वर शुक्रिया आप में वक्त निकाला और अभी हम बहुत ही कुछ कुछ कर रहे हैं एक सवाल मेरा होगा थोड़ा सा सीरियस होगा क्योंकि आप मुझे पता कि आप है और 60 परसेंट बिजली तयार करती है उसके अगर पेट्रोल से तुनलागर है तो पेट्रोल का रेट 25 रुपे लिटर आएगा वह हम फॉसिल इंपोर्ट करते हैं इंपोर्ट सब्स्टिटूट कॉस्ट इफिक्टिव पॉलुशन प्रियों इंडिजिनेस तो अभी फ्ले किसानों ने तेहर किया है जो ब्रोकन राइस से कौन से शुगर केंजू से नुलाइसे से अब तो इथेनल बंबू से भी बन रहा है तो यह नया रोजगार ग्रामिंट शेत्रे में खड़ा करेगा वह वेल्थ क्रियेट होगी और देश का इंपोर्ट बचेगा और देश को प्रोडूशन से मुक्ति मिलेगी इसलिए मैं अल्टरनेटिव फ्यूइल और बायो फ्यूइल का बहुत परजार करते रहता हूं विर्कुल और आप पूरे कार इंडस्ट्री पूरे आटोमोटिव इंडस्ट्री को ड्राइव करते हैं खुद आप कौन से गाड़ी चलाना क्योंकि मैं जहेड़ प्लस में हूं मेरे साथ वो बुलेट प्रूप गाड़ी है वह अभी तक इसमें नहीं बनी है पर मैं प्रिया प्रायरिटी वाइज अल्टरनेटिव फ्यूइल और बायो फ्यूइल करता हूं और एक इंपोर्टन सीज है कि 16 करोड का फॉसिल हमेंगे इसलिए किसी बीस्तिती में हमको अल्टरनेटिव फ्यूइल और बायो फ्यूइल के तरफ जाना चाहिए अब इलेक्टिक की वेटिंग लिश शुरू हो गई है मैं पास साल के अंदर ट्रांसपोर्ट मंतरी करके उमीद करता हूं कि देश के सब शहरों की बसे इले जो आई है दोनों में फर्क है तो क्या उसके उपर भी हम देखेंगे कम होते वे टाइक्स मैं आपको निश्चित रूफ से यह बात बताना चाहूंगा कि इलेक्टिक पर पास टक के परसेंट जीस्ति हैं और जो हाइब्रिड है इसके उपर 48 परसेंट है और आने वाले समय में यह लगबग इलेक्टिक जैसी है क्योंकि 60 परसेंट बिजली पर चल रहा है और यह अल्टरेटिव फ्यूएल है यह किसानों का है इंडिजिनेस है पोलुशन फ्री है तो मैंने प्रवित्यमंत्री जी को भी रिक्वेस्ट की है कि जीस्टी कॉंसेल में आप बात करके अगर 12 परसेंट होगा तो यह इंडिस्ट्री बहुत चलेगे जिससे देश का इंपोर्ट कम होगा और प्रदूशन में कमी आएगी और हमारी अट्वल इंडिस्ट्री वैसे भी मैं जब मंत्री बना तो साथवे नंबर पे थी साड़े साथ लाग करोड का उसका टूटल सा जाइसथा अब साड़े बारा लाग करोड की बनी है साड़े चार करोड लोगों को जाप दिया और राज्यसरकार और भारत सरकार को सबसेह जेस्टी देने वादी है और सबसेहादै एक्सपोर्ट हमारे डेश में है और उसके बाद एक बहुत अच्छी बात हुई कि पहले हम चौथे नंबर पे थे अभी तीन मैने पहले हमने जापान को पिछे डालकर हम तिसरे नंबर पर आए पहले नंबर पर युए से दूसरे पर चाहिना है और तिसरे नंबर पर भारत है और मेरा विश्वास है कि पाथ साल के अंदर एटोवेल मैनेफेक्टरिंग हब करूप म हम नंबर एक पर पहुचेंगे और निश्चेत रूप से हमारा एक्सपोर्ट एंप्लाइमेंट क्रियेशन इसमें इंडस्टी बहुत अच्छा काम करें एक अब जनता का सवाल है सर की वह जाना चाहरे थे जो बहुत सरे कॉमेंस भी हमें आये की जो रॉंग साइड होते होती थी अब एक लाख अडश्ट हजार मोते हो रही है और विशेश रूप से इसका कारण जो है और मरने मालों में भी 18-34 एज ग्रूप में 65% है और यह बहुत दुर्भाग्या पुर्णा है इसमें जो है कि हुमन बहेवर यही सबसे बड़ी समस्या है जब तक लोग रूल्स आफ धरोड का पालन नहीं करें गे, सिंगनल दिखेंगे तो रोकेंगे नहीं, गाड़ी चलाती समय मॉबाइल पर बात नहीं करेंगे, और लें डिसिप्लिन का पाइलब करेंगे, यह जब तक ठीक से नहीं हो पाएगा, उस समय तक दॉलंग अजरा आश्इंट क